एम्स में नर्सिंग ऑफिसर की अलाट्मेंट लिस्ट आ चुकी है मेरे पास है यह पूरी लिस्ट आप अपना नाम चेक कर सकते हैं यदि आपने नौर सीटी का एक्जाम दिया है तो यहां देख लीजिए आपको कौन सा एम्स या कौन सा मैडिकल कॉलेज अलाट हुआ है क्य यह 4 अगस्त 2023 को जारी किया है तो दोस्तों जो नौर सीटी हुआ था नौर सीटी फॉर जो की था टूथाओजन। की था तूथाओंड टूथाओजन टूथावंजन टूज़न टूथाइन का उसका आपका यह फाइनल अलॉर्ट्मेंट लिस्ट आ चूका है तो अनौंसम इमस भोपाल इमस भूनेश्वर इमस विवीनगर आंश विलासपूर आंश तो यह सारे आंश ने पार्टिसिपेट किया था आपके नौर CET 4 में अभी आपका जो next नौर CET होने वाला है वो उसका notification जल्दी आने वाला है तो उसकी जानकारी के लिए आप चनल को subscribe करके bell icon प्रेस कर दें ताकि आपसे कोई notification मिसना हो तो अभी यह सारे candidates का यहाँ पे role number, category, gender और rank rank wise आपको यहाँ पर allotment दे दिया है जैसे rank 1 था in female candidate का तो इनको सदर जंग hospital में यहाँ पर allotment कर दिया गया है as a nursing officer अभी आपको यह list कहां मिलेगी यह list वीडियो के description में link दे दूँगा वहाँ से आप direct download करके अपना नाम चेक कर सकते हैं कि आपका नाम है या नहीं है तो आपके profile में login करके आपका allotment को accept करना है तो all provisionally selected candidates are mentally required to login in the portal आपको portal के login का URL में link में video के description में दे दूँगा वहाँ से जाके आप login कर लीजिए और वहाँ से आपको accept करना है आपका allotment की आप accept करते हो कि जो भी college आपको allot हुआ है वो उसको agree करते हो वहाँ पे आपको joining करना है यह allotment accept करना है आपको 10 अगस 5 बजे के पहले तक तो इसको miss मत करिएगा 10 अगस के पहले इसको allotment को accept कर लीजिएगा 5 से 10 अगस के बीच में ठीक है 10 अगस 5 दिन का समय दिया है आप चेक करके उसको accept कर सकते हैं इसके बाद आपको क्या करना होगा आपके सारे documents upload करना है इस portal पर क्योंकि अभी आपने exam दिया merit list के वैसिस पर आपको allotment मिल गया है मगर जब तक आपका document verification नहीं होगा आपको finalize नहीं किया जाएगा ठीक है तो proof of birth आपको 10th class का mark sheet डालना है proof of essential education qualification तो आपको provisional degree diploma certificate आपको upload करना है उसके बाद आपका registration आपने इंडियन आपको registration certificate update करना है उसके बाद आपका experience certificate अप्लोड करना है उसके बाद आपका डिप्लोमा holder है तो आपको experience certificate अप्लोड करना है उसके बाद आपका reservation नौन क्रिमी लेयर certificate और SCST candidates है तो उसका certificate आपका admit card ठीक है उस पर copy of original ID card proof of identity issued by any government authorities आपका आधार card या pen card latest photograph scan signature scan left hand thumb impression standard declaration A and copy of address proof ठीक है आप electricity bill राशन कार्ड या voter ID यहां पर दे सकते हैं तो यह सारे documents प्रॉपरली अप्लोड कर दीजे पोर्टल पर और submit कर दीजे उसके बाद आपको finally आपका joining letter आ जाएगा और उस joining letter के basis पर आपको date दे जाएगा कि इस date पर आपको join करना है once आपका document verification successfully complete होता दोस्तों नौर्सीटी का next exam के लिए मैं आपको पूरी तरीके से guide करूँगा तो यह अभी आपने नौर्सीटी 4 qualify नहीं हो पाया है या फिर आप नहीं appear हो पाया है तो नौर्सीटी का next फिफ्ट जो exam होने वाला है वह इसी साल इस ने जारी किया है कि इसी साल होने वाला है तो उसका भी नोटिफिकेशन में आपको ज़रूर गाइड कर दूँगा वागी आपने प्रिप्रेशन जाए रहे रहे दोस्तों all the best